मद्धिप्रदेश की दत्या में चुनाव प्रिचार के दौरान कॉंग्रिस सेता प्रियंका गाधी वाध्रा ने बुद्धवार को केंद्री मंत्री जोतेरा दित्त सिंधिया पर जबदस्त हमला बोला कॉंग्रिस महा सच्चु प्रियंगा गांधी वाड़ा ने जो तिरा दित सिंधिया को गद्दार तक कह दिया एक बात समझ लीजिए इनके जो सारे नेता है ना बड़े विचित्रे टाइप के नेता है पहले तो हमारे सिंधिया जी जानते है मैंने उनके साथ यूपी में काम किया अब क्या है क्या है कि कद्वे थोड़े छोटे पड़ गए लेकिन अहंकार में तो भाई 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 वाई में काम कर रहे थे तो देखो यूपी वालों के तो हम भी यूपी के है आदत है हम लोग शिकायत, गुस्टा, नाराजगी सब निकाल देते है महराज बोलने की आदत नहीं है लेकिन भाईया उनके पास जो भी कारी करता जाता था कहते हैं दीदी कि हम क्या करें महराज, महराज कहना पड़ता है हमारे मुझ से नहीं निकलता तो फिर कुछ काम ही नहीं होता हमारा वैसे उन्होंने अपने परिवार की परंपरा अच्छे से निभाईये विश्वास घाद तो बहुतों ने किया है लेकिन इन्होंने ग्वालियर और चंबा की जंता के साथ विश्वास घाद किया है आपके पीठ में चुरब होका है बनी बनाई सरकार को गिरा दिया और वो बनी बनाई सरकार आप की थी आपने वोट दिया था उसके लिए साड़े तीन साल से इस सरकार ने आपको 21 रोजगार दिये है वो सरकार कॉंग्रेस की थी मैंने जैसे कहा 36 गड़ में देखिए बेरोजगारी का दर क्या है आप ही के साथ धोका हुआ है इनकी नेताओं की बात कर रहे हैं तो दूसरे यहां के आपके ग्रिव मंत्री महोदे जी की हो जाए काम है कानून का पालन करान पता चले चला की दिन भर पिक्चर देखते रहते हैं कौन क्या पहना है उसकी बड़ी चिंता रहती है ने आपके पास कपड़े लगते नहीं है आप कुछ खरीद नहीं पा रहे हैं आप किसानी खेती में कमा नहीं पा रहे हैं इसकी कोई चिंता नहीं है आगे चलिए विश्व प्रसिद महान अभी नेता श्री शिवराद चोहान उर्फ मामा जी आक्टिंग में तो हमिता बच्चन के कान काट ले लेकिन जब काम की बात होती है तो फक्से असरानी का रोल पकड़ लेते हैं और मोधी जी का तो आप पूछिये ही मत मोधी जी का क्या कहना देश के पहले ऐसे प्रधान मंत्री है जो पर्मिनेंट अपनी ही पीड़ा में परेशान रहते हैं करनाट का गए बड़ी लंबी लिस्ट ले गए कि भाई मुझे इत्ती गालिया दी है यहाँ यहाँ भी कहने लगे मुझे इत्ती गालिया दी है रोते ही रहते हैं लगता है आपने वो सल्मान खान की पिक्चर देखिए तेरे नाम उसमें सल्मान खान शुरू से अंध तक रोते ही रहते हैं मैं तो कहती हूँ मोदी जी के लिए भी पिक्चर बना देते हैं उसका नाम रखेंगे मेरे नाम वैसे एक बात है मोदी जी ना आदमी की पहस्चान में टॉप क्लास है दुनिया भर के गद्दारों और कायरों को एकठा करके अपनी पार्टी में ले लिए मुझे तो बिचारे RSS और भाजपा के जो अच्छे कारे करता है जो सालों से संघर्श कर रहे हैं अपनी पार्टी के लिए उन पे तरस आती है कि क्या पता है कायरों की सेना ही उनकी पार्टी को चलाने ला लगे ये हैं हालात अब मजा के एक तरफ आपके काम की बात करते हैं देखिए मैं आपसे एक सीधी सी बात कहती हूँ हम मध्या प्रदेश में हैं बगल में 36 गड़ है वहां कॉंग्रेस की सरकार है यहां भाजपा की सरकार है तो देखते हैं आपकी सरकार ने क्या किया 36 गड़ की सरकार ने क्या किया और देखते हैं का मतलब यह नहीं है कि प्रियंका गांदी स्टेज में खड़ी है कह रही है तो आप मान जाए मत मानिये आप खुद पता करिए कोई 36 गड़ में रहता है राजस्थान में रहता है कॉंग्रेस में किसी अन्य प्रदेश में रहता है तो आप खुद पता कर लीजिए वहां की परिस्थितिया कहा है क्या है मेरी बातों पे मत चलिए मेरा काम है आपको बताना मैं बताऊंगी देखिए चटीस गड़ में किसानों के कर्ज माफ हुए मैंने आप से कहा कि धान 2600 रुपे कहा 2600 हो गया है अब पहले 24 था अब 2600 हो गया है 2600 में खरीद रहे हैं वहां वन उपज के लिए समर्थन मूली मिल रहा है धान छोड़िये गेहु छोड़िये वन उपज के लिए मिल रहा ह जो महंगाई देश की जो केंद्र सरकार है उसने थोपी है जनता पे उससे बचाया जा रहा है लोगों को जो आपके पैसे हैं आपकी जेब में वापिस दिये जा रहे हैं यहां जब भी यह सवाल उटता है भाजपा के प्रदेशों में उनकी सरकारों में तो जवाब यही आता है कि पैसे नहीं है आप OPS को देखिए कॉंग्रेस के हर प्रदेश में आज OPS लागू है हमने OPS लागू किया वाँ उन्होंने पैसे रोक रखे हैं 36 गड़ में कि जब हम लागू कर भी रहें चाहे आपका पेंशन हो चाहे आपके कर्ज माफ करने की बात हो चाहे महिलाओं के लिए कुछ राहत हो इसकी बात क्यों नहीं कर सकते हैं ये क्यों नहीं कर सकते हैं अब आप बताओ आपके आलाके में पता नहीं अवारा पशू का है, कि है समस्या केतों में? है की नहीं है? है? है, चलो, UP में बहुत है, UP में बहुत है और पूरे मध्यप्रदेश में, जहां-जहां में गई हूं, वहां बहुत समस्या है, तो अब हम देखते हैं कि भई, आपकी सरकार ने क्या किया? कुछ नहीं किया इसको सुलजाने के लिए, और जो 36 गड़ की सरकार है, कॉंग्रिस की, उन्होंने देखा, कि देखो, ये बड़ी समस्या है, इससे किसान जूज रहा है, रात को आवारा पशू आता है, खेत खा जाता है, तो महिलाएं दिन भर, खेती के पहरीदारी करती है, और रात को, किसान जाता है, वो बेचारा बैठा रहता है, पूरी रात, तो हमने सोचा कि किस तरह से, इस समस्या को सुलजाया जाए, तो क्या किया, उन्होंने, हजारों गौठान बना दिये, और उन गौठानों, यह ऐसे गौठान नहीं है, जैसे इधर उधर दिखते हैं, कि गाउ माता को वहाँ छोड़ दिया, पानी नहीं है, चारा नहीं है, छत नहीं है, और वहाँ पड़ी रहती है, ऐसे गौठान नहीं, उन्होंने सोचा कि ऐसे गौठान बनाएंगे जिससे जो गाओं की अर्थवेवस्ता है वो मजबूत हो जाएगी तो क्या किया? वहाँ जो स्वयम सेवा समू है महिलाओं के वो बनवाए महिलाओं को रोजगार दिया ये कह दिया कि अगर आप गोबर बेचेंगे हम गोबर आपसे खरी देंगे सरकार जनता से कहा कि हम गोबर खरी देंगे तो क्या हुआ? लोगों ने आवारा पशु रखने शुरू किए क्योंकि उससे कमाई सुरु हो गई तो आवारा पशू रखना शुरू किया उसकी गोबर सरकार ने खरीदी उसमें से गोबर गयास बनाया और या ऐसी चीजें बनाई और गोठान में खूब रोजगार दिलवाए खासतोर से महिलाओं को तो वहां मैं ऐसी महिलाओं से मिली हूँ जो उन गोठानों में काम करके अपने स्वयम समू द्वारा स्वयम सेवा समू द्वारा एक लाख से छे लाख रुपए कबा रही है महिलाएं तो एक बड़ी समस्या थी उसको सुलजाने के लिए दिवांग लगाया गया और ये तैक किया गया कि हम इस तरह से सुलजाएंगे कि जनता की सुविधा हो जाएगी और आज मध्यप्रदेश में किसान उसी से जूज रहा है मैं तो कहती हूँ नकल ही कर लेते 36 गड़ में जो प्रोग्राम है जो योजना है उसकी नकल करके यहां कर लेते उतना भी नहीं किया तो जो आपकी बड़ी-बड़ी समस्याएं हैं उससे आज आप जूज रहे हैं बहुत परीजेपी सांसर जोतरादिस सिंधिया ने सोशल मीधिया पोस्ट के जरिये प्रियंका गाधी पर निशाना सादा है जोतरादिस सिंधिया ने एक्सपर प्रियंका गाधी पर पलटवार करते हुए उन्हें पार्ट टाइम लीडर बताया है बेरे रिपोर्ट इंडिया पोस्ट